Hello friends, welcome back to channel. आज हम लोग पढ़ेंगे क्लास नंबर ट्वेंटी नाइन। इससे पहले हमने पढ़ा था बंगाल शैली के बारे में और चित्रकार अवनींद्रनाथ बाबू के बारे में। आज हम पढ़ेंगे Nandlal Bose के बारे में। Nandlal Bose का जन्म 1883 ईस्वी और मृत्यु 1937 ईस्वी में हुआ। Nandlal Bose अवनींद्रनाथ के प्रमुख शिष्यों में से एक थे। नंदलाल जी का उपनाम मास्टर मोसाया भी था। नंदलाल जी का नाम क्या था? मास्टर मोसाया भी था। मास्टर मोसाया। सरल, सहज और निर्विघ्नीय वाणी Basu उन कलाकारों में से थे जिन्होंने धर्म और यश का मोह त्याग कर सच्चे मन से कला की साधना की थी। किनमें से माने जाते थे? जिन्होंने धन और यश का मोह त्याग रखा था, वो कला की सच्ची साधना करते थे। इनके जन्म के बारे में विद्वानों में विवाद है। कुछ ने उनकी जन्मतिथि 3 सितंबर 1882 व कुछ ने 3 दिसंबर 1882 स्वीकृत की है, लेकिन सबसे ज़्यादा माने जाने वाली और विकिपीडिया पे 3 दिसंबर 1882 की है। उन्होंने अपने पिता पूर्णचंद्र Basu बिहार के खड़गपुर में स्थापत्य शिल्पी थे। Nandlal Bose 30 वर्ष की उम्र में कलकत्ता स्कूल ऑफ आर्ट्स में दाखिला लिया। इस समय ईवी हैवले आर्ट स्कूल के प्रिंसिपल थे और अवनींद्रनाथ टैगोर वाइस प्रिंसिपल थे।
नंदलाल आर्ट स्कूल में प्रवेश के लिए सिफारिश प्रमाण पत्र के साथ साथ अपनी तूलिका द्वारा निर्मित महाश्वेत का चित्र लाए थे। हेवले ने उनका चित्र देखते ही उनमें भावी चित्रकार के गुण देखे और इन्हें प्रवेश दे दिया। कम उम्र में ही Nandlal Bose की प्रसिद्ध कृति सती और नौका विहार बनाया। आपने माइकलेंजेलो, राफेल के चित्रों की प्रतिकृतियाँ भी बनाई। राजा रवि वर्मा के चित्रों से भी वे प्रभावित हुए। सन 1917 ईस्वी में श्री अवनींद्र नाथ ठाकुर ने शिक्षा दीक्षा प्राप्त करने के बाद कोलकाता में गुरु रविंद्रनाथ द्वारा स्थापित विचित्र नामक कला शिल्प के केंद्र और ओरिएंटल स्कूल ऑफ आर्ट्स का इन्हें प्रिंसिपल नियुक्त किया गया। अपनी संस्था गीतांजलि आदि रचनाओं के लिए चित्र बनाए। सन 1922 ईस्वी में Indian Society of Oriental Art की नौकरी छुड़ा गुरुदेव ने इन्हें विश्व भारती कला भवन का अध्यक्ष बनाकर शांति निकेतन ले गए और यहाँ कला भवन के अध्यक्ष के रूप में नियुक्ति मिली। सन 1924 ईस्वी में आपने रविंद्रनाथ टैगोर के साथ वर्मा यानी म्यांमार, मलाया, चीन, जापान की यात्राएँ की और चार माह तक उन देशों की चित्रण पद्धतियों का अध्ययन किया। कला भवन में रहकर आपने आसपास के गांवों के चित्र बनाए, जिसमें संथाल स्त्री पुरुषों एवं कन्याएँ आदि प्रमुख थीं। Nandlal Bose जी चौहत्तर वर्ष की आयु तक शांति निकेतन में रहे और साथ ही यहाँ पर मंच सज्जा और एवं सजावट में अपना सहयोग देते रहे। इस प्रकार आपने प्राचीन तथा अर्वाचीन, देशी तथा विदेशी, मुगल एवं राजपूत, कांगड़ा एवं पहाड़ी कला की प्रारंभिक शैलियों सभी प्रकार के चित्र अंकित किए, जिनमें विषय में विभिन्नता देखकर आश्चर्य होता है। Please like the video and subscribe the channel and share the videos those are preparing for art. Nandlal Basu को गहरे रंगों और कृत्रिम रूप से बेहद परहेज था। आपने अपने चित्रों को मौलिकता पर ज़ोर दिया। अपना कथन था कि कला तभी ज़िंदा रह सकती है जब वह प्रगतिशील हो और उसमें अजंता या विलायत कहीं से भी चोरी नहीं की गई हो। यह सत्य है कि संभवतः हैवले जैसे कलमर्मज कलामर्मज्ञ अवनींद्रनाथ जैसे कला गुरु और रविंद्रनाथ टैगोर जैसे कला पारखी उनके जीवन में ना आए होते तो Nandlal Basu की प्रतिभा शायद किसी अंधेरे कोने में टिमटिमाती रहती। Basu ने टेम्परा, वॉश और जल रंग, पेंसिल, स्याही, रंगीन pen, linocut, dry point mouse board पर टेम्परा आदि पद्धतियों से लगभग दस हज़ार प्लस चित्रों का निर्माण किया। पेंसिल रंगों एवं ब्रश द्वारा आपने अनेक कार्डों पर चित्र तैयार किए, जिन्हें वह मित्रों, छात्रों एवं शिक्षकों शिक्षकों को भेज देते थे। स्टेल कैमरिश में ने मास्टर मोशाया के चित्रों की चर्चा करते हुए कहा कि उनके रेखा चित्र, ऑटोग्राफ्स चित्र और कार्ड चित्र आधुनिक भारतीय चित्रकला के बहुमूल्य रत्न हैं। आपके प्रमुख चित्रों में 1907 ईस्वी में बना सती, सन 1908 ईस्वी में Indian Society of Oriental Art की प्रथम प्रदर्शनी में बनाए दो चित्र, चिता पर चढ़ती हुई सती और सती का देह त्याग प्रदर्शित किए। इसी वर्ष उत्तरी और दक्षिणी भारत का भ्रमण आपने किया और कर्ण का सूर्य पूजन चित्र बनाया। 1909 ईस्वी में चयनित काव्य संग्रह के लिए चित्र बनाए। सती, गंधारी, भीष्म प्रतिज्ञा, सावित्री और यम नौका विहार सन 1910 ईस्वी में पद्मिनी और विभा सिंह भी, भीम सिंह, एकलव्य और अलियोदर चित्र बनाए। 1911 में धनुर्विद्या सीखते हुए द्रोणा 1912 में पार्थसारथी 1913 में उमा की जल उपा समाधि शिव का विषपान है। अर्जुन, दुर्ग, मेघ, उमा की तपस्या आदि अनेक उल्लेखनीय चित्र हैं। Nandlal Bose ने रूपावली और शिल्प कला नामक कला संबंधी पुस्तकों का लेखन भी किया। उन्होंने अपने कला गुरु अवनींद्रनाथ की बंगाल शैली को एक महानतम शिखर तक पहुंचाया। सन 1967 ईस्वी में उनका देहांत हो गया। 16 अप्रैल 1966 ईस्वी में। आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। हम लोग प्रिपेयर कर रहे हैं UP tgt pgt arts के लिए। Thanks for watching us.